UPSSSC JE का एग्जाम पैटर्न। देखिए UPSSSC JE ने अपना नोटिफिकेशन तो आउट कर दिया है, लेकिन इसके नोटिफिकेशन को देखें तो उसमें एक सवाल उठ रहे हैं कि सर इसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा। देखिए इसके एग्जाम पैटर्न को ऑफिशियली अभी पब्लिश नहीं किया गया, लेकिन एक एक्सपेक्टेड एग्जाम पैटर्न हमने इसके लिए बनाया है बेस्ड ऑन our research, ठीक है ना। तो इसकी रिसर्च जो है वो हमारी पूरी टीम ने करी है और हम इसका एक पूरा का पूरा एनालिसिस आपको दिखाते हैं within short period of time कि भाई इसका एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। और मुझे लगता है कि एक बहुत एक्यूरेट प्रेडिक्शन होगा हमारा और उसी के बेसिस पर आप लोग अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं। क्योंकि देखिए UPSSSC के लिए अगर आप PET का पेपर दिया भी है आपने और आप फॉर्म भरेंगे भी तो, लेकिन आपको ये क्लियरली पता होना चाहिए कि एग्जाम पैटर्न क्या है, उसमें सिर्फ टेक्निकल पढ़कर जाना है या नॉन टेक्निकल का भी कुछ पार्ट आएगा। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, लेकिन इसके लिए मुझे लगता है कि मुझे एक मेंबर की ज़रूरत है। ये हमारे कंटेंट टीम के लीडिंग मेंबर हैं जिसकी पूरी रिसर्च के ऊपर आपका ये एग्जाम पैटर्न जो हमने प्रेडिक्ट करने की कोशिश की है। तो प्लीज़ welcome Shubham Bhatt ji, ठीक है ना। ये आप लोगों के लिए जितनी भी टेस्ट सीरीज़ हैं और ये सारी चीज़ें हैं, तो उसका जो आप टेक्स्ट बुक का एक नाम जानते हैं कि ये टेस्ट सीरीज़ बहुत एक्यूरेट होती है, तो उसके पीछे इनका एक बहुत बड़ा हाथ है, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि शुभम भट्ट जी आप प्लीज़ बताएं कि हमने कैसे इस चीज़ को बनाया है और क्या एग्जाम पैटर्न होगा सर।
सर सबसे पहले जैसा कि बहुत डाउट्स हैं स्टूडेंट्स को कि इसका पैटर्न क्या होगा, क्योंकि पीईटी के थ्रू इसका रिक्रूटमेंट है। जो इसका लास्ट रिक्रूटमेंट हुआ था वो 2016 हुआ था, फिर 18 का हुआ था, वो पीईटी के थ्रू नहीं हुआ था।
ओके।
तो उस केस में ऐसा था कि दो पेपर होते थे, पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 में नॉन टेक्निकल पूछता था, पेपर 2 में टेक्निकल क्वेश्चंस पूछता था। अब इस बार इन्होंने पीईटी के थ्रू कर दिया है, बट ये नहीं पता, उन्होंने पैटर्न नहीं दिया अपने नोटिफिकेशन। अगर हम नोटिफिकेशन भी देखेंगे खोल के तो उन्होंने एग्जाम पैटर्न नहीं दिया है, उसके अंदर वो टेक नॉन टेक क्या देंगे वो भी नहीं दिया है। तो थोड़ा सा समझने का ट्राई किया था कि जो पीईटी के थ्रू अदर रिक्रूटमेंट्स हो रही हैं, सिर्फ एक यही नहीं है पोस्ट, ऐसे बहुत से हैं जो
हाँ, UPSSSC बहुत सारे पोस्ट का रिक्रूटमेंट कर रहा है।
एग्जैक्टली, तो जूनियर असिस्टेंट है, एग्रीकल्चर असिस्टेंट है, ऐसे काफ़ी सारे फार्मासिस्ट का एक पोस्ट है, वो भी पीईटी के थ्रू ही है।
हाँ,
तो थोड़ा सा समझने का ट्राई किया था कि यार वो उनका एग्जाम्स, क्योंकि कुछ कुछ उनके नोटिफिकेशन में उन्होंने पैटर्न दे रखा है, कुछ में नहीं दे रखा है, जैसे हमारे वाले में नहीं दिया है, लेकिन कुछ कुछ नोटिफिकेशन में दे भी रखा है, जो कि हम यहाँ पे देख भी सकते हैं अभी।
और कुछ में नहीं दे रखा है। ओके, नहीं दिया है। तो जिनमें नहीं दिया था उसमें आपकी प्रेडिक्शन बिल्कुल सही हुई थी।
हाँ, जिनमें नहीं दिया था उनमें सही हुई थी जो हमने फॉलो किया था।
हाँ, ओके,
तो उसमें ऐसा है कि अब जैसे हम देख भी सकते हैं, अगर हम यहाँ पे जैसे कि ये एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट का नोटिफिकेशन है, पीईटी के थ्रू ही इसका रिक्रूटमेंट है, पीईटी 2023 के थ्रू ही इसका रिक्रूटमेंट है। जैसे हमारे नोटिफिकेशन तो एग्जाम पैटर्न नहीं दिया, लेकिन इस नोटिफिकेशन में एग्जाम पैटर्न दिया है। तो अगर मैं इसमें एग्जाम पैटर्न खोलूँ भी
पेज नंबर 20 पर।
पेज नंबर 20 पे, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि प्रॉपर मेंशन्ड है, जो कि हमारे नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं है। तो यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन हमने करी है वो ये करी है कि 65 क्वेश्चंस तो इसने 65 क्वेश्चंस इसने टेक्निकल के पूछे हैं और 35 क्वेश्चंस इन्होंने नॉन टेक्निकल के पूछे हैं। तो ये जो 65 क्वेश्चंस का पार्ट है ये टेक्निकल कंटेंट, जैसे फसल विज्ञान, सिंस एग्रीकल्चर का पेपर है तो फसल विज्ञान, जल तकनीकी, कृषि तो ये 65 टेक्निकल और ये 35 जो है ये नॉन टेक्निकल के क्वेश्चंस हैं। और इनमें क्या है, 15 क्वेश्चंस का कंप्यूटर, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज और 20 क्वेश्चंस का यूपीजी के, उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी।
यूपी,
और ये हमने सिर्फ इसी में ऑब्जर्व नहीं किया है सर।
ये मतलब आपने दूसरे किसी नोटिफिकेशन में भी ऑब्जर्व किया है।
एग्जैक्टली, ये तो हमने फिर हमने जब और रिसर्च कर रहे थे कि यार इसके अलावा मतलब किस किस नोटिफिकेशन में एक बार देखते हैं जिस जो पीईटी के थ्रू होती है, तब हमें एक और नोटिफिकेशन मिला, ये है जूनियर असिस्टेंट का। ये 2022 के पीईटी का नोटिफिकेशन है। उसमें भी इसने एग्जाम पैटर्न दिया था। इसका एग्जाम हो चुका है 27 अगस्त 2023 को। उसमें भी इसने सेम रखा था। आप अगर देख सकते हैं ये जो 65 क्वेश्चंस हैं ये टेक्निकल वाले पार्ट के हैं जो जूनियर असिस्टेंट वाले पोस्ट के लिए, और ये 35 क्वेश्चन अगर आप देखोगे सेम टू सेम वही कंप्यूटर बेसिक और उत्तर प्रदेश से रिलेटेड जीके।
और ऐसा और भी एग्जाम्स के अंदर हुआ है।
ऐसा और भी एग्जाम्स के अंदर हुआ है।
ये दो एग्जाम्पल हैं।
ये जस्ट दो एग्जाम्पल हैं जिनके बेसिस पर हमने अपनी रिसर्च बनाई थी,
ओके ओके। और कुछ नोटिफिकेशंस हमारे पास ऐसे हैं जिनमें कि एग्जाम पैटर्न नहीं दिया हुआ है।
जिनमें एग्जाम पैटर्न, उनमें से हमारा एक नोटिफिकेशन है जिनमें एग्जाम पैटर्न नहीं दिया है।
ओके, नहीं है।
वैसे कुछ ये भी
ये फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक में इसमें नहीं दिया था, लेकिन हाँ,
आयुर्वेदिक का नोटिफिकेशन, इसमें भी इन्होंने, इसमें ये भी पीईटी के थ्रू ही लगा, अगर आप देख सकते हो पीईटी 2023, लेकिन एग्जाम पैटर्न कहीं नहीं मिलेगा आपको नोटिफिकेशन में।
और इसमें भी यही हो रहा है कि ये 15 नंबर का और 20 नंबर का ये पार्ट पूछ रहे हैं।
हाँ, अभी पीईटी ये तो 2023 का इसका एग्जाम तो हुआ नहीं है अभी, बट हाँ जितनी रिसर्च करी है हमने तो यही निकल के आया है कि इस बार भी, क्योंकि जब तक पीईटी था हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि जब तक पीईटी था तो पीईटी से पहले वो नॉन टेक भी वहीं पे पूछ लेता था, टेक्निकल भी वहीं पे पूछ लेता था।
ओके,
अब सिंस पीईटी उसने पहले ही ले लिया, नॉन टेक पहले ही लिया, वो सीधा मेंस एग्जामिनेशन के बुला रहा है तो टेक्निकल पे ज़्यादा फोकस करेगा। तो अब ये जो अंडरस्टैंडिंग मिली है इसके बेसिस पे यही कंक्लूड कर रहे हैं।
तो इसके बेसिस पर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर भट्ट जी ने एक आप लोगों के लिए एक एग्ज़ाम पैटर्न रेडी किया है, तो इसमें आप बताएंगे सर।
मैं वही बोलूँगा जैसे हमने अभी नोटिफिकेशन में देखा भी एग्जाम पैटर्न में कि 65 क्वेश्चंस वो अपना टेक्निकल से रिलेटेड पूछ रहे हैं, सिविल इंजीनियरिंग के 65 और यूपीजी के 20 क्वेश्चंस और कंप्यूटर नॉलेज से रिलेटेड 15 क्वेश्चंस। तो अभी मोस्ट एक्सपेक्टेड जो पैटर्न है मान के चल सकते हैं कि सर यही होगा एग्जाम में भी।
हाँ, वो यही है,
एक पेपर होगा जिसमें 65 इस सिविल के पूछेगा, 15 कंप्यूटर और 20 यूपीजी के। और ये यूपीजी के जो है ये कोर यूपी के जनरल नॉलेज से रिलेटेड।
कोर यूपी के सवाल पूछ रहा है।
हाँ जी
इसके कुछ प्रीवियस ईयर का कुछ आप आइडिया दे सकते हैं कि कैसे सवाल कंप्यूटर नॉलेज से और यूपी जीके से वो पूछ रहा है?
बिल्कुल। जैसे मैंने आपको बताया था जो हमने पास्ट में अभी एक नोटिफिकेशन देखा था जूनियर असिस्टेंट का, जिसका मैं बता रहा था कि एग्जाम हो चुका है 27 अगस्त, ये वही वाला एग्जाम है, पेपर है।
ओके, हाँ, ओके।
तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे उसने नोटिफिकेशन में लिखा है कि कंप्यूटर रिलेटेड सेम उसने पूछे हैं यहाँ पे क्वेश्चंस, और एक कंप्यूटर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर ही क्वेश्चंस है। और थोड़ा सा नीचे जाऊँ तो यूपीजीके के भी question, general awareness related to Uttar Pradesh state, इसके 20 क्वेश्चन है। तो यही पैटर्न आया है और यही हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट एक्सपेक्टेड यही है कि यही पैटर्न UPSSSC JE civil में भी पूछेगा।
तो इसके लिए हम कुछ इनके लिए जो टेस्ट सीरीज है, मॉक टेस्ट है, उसमें कुछ कर रहे हैं।
सर मॉक टेस्ट आज लाइव हो जाएगा स्टूडेंट्स के लिए शाम को, इस पैटर्न के हिसाब से मोस्ट एक्सपेक्टेड, और यही इसी पैटर्न के हिसाब से जिस पैटर्न पे आएगा एग्जाम।
ओके ओके ओके,
यूपीजी के भी दे रहे हैं, चैप्टर लेवल पे भी दिया है, सब्जेक्ट लेवल पे भी दिया है, फुल टेस्ट लेवल पे भी दिया है, सिविल में भी सेम बाइफर्केशन हमने किया है, और कंप्यूटर भी हम पूरा एग्जॉस्टिवली कवर करेंगे टेस्ट सीरीज़ में। और थोड़े से अच्छे क्वेश्चंस होंगे, थोड़े से वेरिएशंस रखेंगे, क्योंकि पेपर एक्चुअल में अच्छा आया था। इसका लेवल अगर हम देखें तो अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस नहीं पूछे थे जो अदर एग्जाम से पूछ लेते हैं।
ओके ओके ओके, मतलब अगर आप UPSSSC JE के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि बाकी के एग्जाम्स, क्योंकि UPSSSC ही सारे एग्जाम्स करा रही है, तो जेई का एग्जाम भी UPSSSC करा रही है और इसमें कई सारे एग्जाम्स में ये कॉमन पार्ट पाया है, तो हमें ये लगता है कि UPSSSC JE में भी हमें यही देखने को मिलेगा कि आपसे कंप्यूटर नॉलेज से रिगार्डिंग, यूपीजीके के रिगार्डिंग ये सवाल पूछेगा, ठीक है ना। और बाकी बचा हुआ पार्ट आपका सिविल इंजीनियरिंग का होगा, तो इस चीज़ के लिए आप अपने आप को रेडी कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज में भी हमने यही रिफ्लेक्शन डालने के लिए आप लोगों के लिए कोशिश की है। जो आप लोगों के लिए UPSSSC का सर हमारे वीडियो के नीचे बहुत कमेंट्स थे, हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर भी बहुत कमेंट्स हैं UPSSSC के कोर्स को लेकर, तो कोर्स के अंदर भी हमने इसी तरह से डिजाइन करने के लिए आपके लिए कोशिश की है। देखिए, अगर सिर्फ टेक्निकल का पार्ट आता है तो वो तो उसके अंदर आपके लिए ऑलरेडी डाल ही रहे हैं, लेकिन अगर नॉन टेक्निकल का पार्ट भी आ जाता है और आपको लेट पता चलता है तो उस केस में आपके लिए एक ब्लंडर हो सकता है, तो इसीलिए हमने उसको भी एडिशनली ऐड कर दिया है। और एक्सपेक्टेशन जहां तक पास्ट में टेस्टबुक की जो टीम है उसकी बहुत परफेक्ट रही है हमेशा से ही, तो इस एग्जाम में भी हम यही उम्मीद कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको लगता है कि आपको ज़रूरत है इसकी टेस्ट सीरीज़ की, इसकी क्लासेस की, तो आप टेस्टबुक की एप्लीकेशन में जा सकते हैं, ठीक है ना। हमने काफ़ी सारे फ्री कंटेंट को भी आप लोगों के लिए अपनी टेस्टबुक की एप्लीकेशन में डाला है, जिसकी मदद से आप अपने एग्जाम्स के लिए अपने आप को और बेहतर बना सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको लगता है कि इस पर्टिकुलर वीडियो से आपको कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इस रिसर्च के बारे में हमारी। और दूसरा मैं ये चाहूँगा, ठीक है ना, कि आपको लगता है कि आपकी और भी कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उसको ज़रूर मुझे बताइए। और फाइनल पॉइंट बोलूंगा कि देखिए, मैं इसका पीडीएफ भी आप लोगों के लिए एग्जाम पैटर्न का और सब कुछ अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, जिसका नाम है Shubham Agarwal sir Testbook. Video के डिस्क्रिप्शन में भी हमने इसका लिंक डाला है, लेकिन टेलीग्राम ग्रुप का नाम यहां पर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, शुभम अग्रवाल सर टेस्टबुक, ठीक है ना। तो आप इसको जरूर ज्वाइन कर लें और इससे आपको रेगुलर अपडेट्स UPSSSC को लेकर जो भी मिलती रहेंगी वो हम आपको देने की कोशिश करेंगे। और आपके जो भी सवाल हैं प्लीज कमेंट जरूर करिए और हमें बताइए, ठीक है ना। किसी भी तरह की परेशानी है उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश की जाएगी। धन्यवाद।